हेलो फ्रेंट्स वन्स अगें वेलकम एंड वेलकम बैक तो यू आल ऑन माई यूटीव चैनल सो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूसोल एड्मिशन 2023 की सो सेंटर फोर डिस्टेंस एंड ओनलाइन एड्यूकेशन यूसोल और पंजाव इनिवस्ट चार तारिक से एड्मिशन स्टार्ट हो चुकी है मैंने आपको पहले वीडियो में बता दिया और इंस्टाग्राम पर बता दिया है आज बात करेंगे बाकी अपडेट्स की एड्मिशन के और फॉर्म वगरा की फीस की और बाकी चीज़े जो भी एड्मिशन से रिलेटिड है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजीगा वीडियो का एंट तक जिरूर देखिएगा सो आईए स्टार्ट करतें इस वीडियो को सबसे पहले था अड्मिशन शेड्यूल की बात कर लेते हैं कि चार अगस्त से स्टार्ट होकर के अठाईस अगस्त तक आप लोग फॉर्म कर सकते हो उसके बाद आप लोगों को 31 अगस्त तक हार्ड कोपी जमा करवाने हैं ये मेलनी अड्मिशन शेड्यूल आप लोग इसे देख सकते हैं आप बात करतें कि फॉर्म कैसे जमा करवाना है दो लिंक है आप लोगों को अंडर ग्राजूशन पर क्लिक करना है अगर अ आपको as a new student क्लिक करना यहां पर और इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके पास अपना admission form जो है वो open हो जाएगा admission come examination form फिर आप उस form के थुरूद जो है यह admission come examination form आ चुका है यहां पर तो इस form को आप फिलप करोगे जो भी details है मांगी हुई आपकी personal details है और जो भी qualifications आपकी टीविस qualification मांगी हुई exam details मांगी हुए वह सारी चीज़े आप लोग यहां पर डालोगे और उसके बाद register करोगे register करने के बाद आपको यहां पर login पर जाना है login पर जाकर कि आप लोग अपना जो login ID and password जनरेट होगा register के बाद वह आप लोग यहां पर डालोगे यूजर नेम पासवर्ड और इसके इलावा important dates में आया आपको लोगों को दिखा देता हूं कि important dates में क्या यहां पर दिया हुआ इन्होंने important dates के अलावा यहां पर आपकी फी स्ट्रक्चर भी दिया हुआ फी डिटेल्स भी दिए हुई है सो यहां पर आप देख सकते है starting date जो मैं आप लोगों के साल already discuss कर चुका हूँ last date 28 तारिक है तो 28 तारिक से पहले पहले आप register कर सकते हैं यहां पर आपको दिया हुए फी डिटेल्स दी हुई है फी concession and reservation की डिटेल्स दी हुई है फी concession forms दिये हुए सो यह सारी चीज़े आप लोगों को दियान में रखते हुए अपना एडिवेशन form बरना है अगर आपकी कोई concession होता है अगर आप पंजाब से SC student है तो आपकी embed कर scholarship लगती है जो कि आपकी फुरी फीस जो है वो government देती है तो इस तरीके से काफी सारी स्कीम से यहां पर तो आप लोग इन चीज़ों को भी देख सकते हैं बाकि students आने वाली वीडियो में मैं आप लोगों को आपके और डाउट्स दोंगा जो भी आपके डाउट होंगे वह आप comment section में comment कर सकते हैं thank you so much for watching see you soon in another video